Hello guys, this is Nikhil and you guys are watching AS Tarot. आज मैं करने वाला हूँ CANCER वालों के लिए रीड, जिनके बारे में कर्क राशि वाले सोच रहे हैं। वो कर्क राशि वालों के बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या है उनके पर्सन की करंट फीलिंग और करंट सिचुएशन, इन सभी सवालों के जवाब जानने की कोशिश आज की इस रीडिंग में हम करेंगे। साथ ही हम क्या गाइडेंस है मदर यूनिवर्स की तरफ से ये जानने की कोशिश भी करेंगे। और सभी व्यूअर्स से मैं गुजारिश करना चाहूँगा कि सभी पॉजिटिव वाइब में होके रहेंगे, नेगेटिव अप्रोच बिल्कुल भी नहीं रखनी है आपकी आपको, और नेगेटिव कुछ भी नहीं सोचना है। और जो भी आपका पर्सन है जिनके बारे में भी आप सोच रहे हैं या जिनके बारे में आप सुनना चाहते हैं, उन पर्सन को अपने माइंड में रखिए, उन पर्सन का नाम अपने माइंड में तीन बार लीजिए ताकि आपका जो कनेक्शन है वो कार्ड के साथ बन सके और रीडिंग जो है वो क्लियरली निकल के आ सके। और साथ ही कनेक्शन आप, क्योंकि कार्ड कार्ड्स के अंदर एनर्जीज होती हैं, एनर्जाइज्ड होते हैं कार्ड, सो जब आपका कनेक्शन बन जाता है तो अगर आप स्किप करेंगे तो आपका कनेक्शन ब्रेक हो जाएगा। सो आपको स्किप नहीं करना है, बस आपको बने रहना है मेरे साथ और सुनते रहना है क्या फीलिंग्स हैं उनकी। सो ज़्यादा देर ना करते हुए स्टार्ट करता हूँ। उससे पहले एक चीज़ और मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा कि मैं जेंडर स्पेसिफिक रीड नहीं करता हूँ। सो आप लोग अपने जेंडर के हिसाब से अपने जेंडर के हिसाब से कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। और नेक्स्टली अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन, कोई गाइडेंस आप लोग मुझसे चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। अपना क्वेश्चन लिखते हुए आप अपने डिटेल्स ज़रा लिख दीजिए, ज़्यादा डिटेल्स नहीं चाहिए मुझे, बट आप अगर आंसर चाहिए तो अपने डेट ऑफ बर्थ और अपने लोकेशन जहाँ पे आपका बर्थ हुआ है वो ज़रूर मेंशन कर दीजिए, ताकि मैं आप तक क्लियरली पहुँचा सकूँ आप लोगों का आंसर। सो, देख लेते हैं कार्ड्स क्या निकल के आए हैं। बॉटम ऑफ द डेक भी देखेंगे। सो, यहाँ पे देखिए सेलिब्रेशन दिख रहा है मुझे, सेलिब्रेट आप करते हुए दिख रहे हैं, अपने पर्सन के साथ आप सेलिब्रेट करने वाले हैं। हो सकता है एक आउटिंग पे आप लोग जाएं और हो सकता है यहाँ पे आ, कहीं बाहर आप लोग जाएं, मतलब बाहर हॉलीडेज़ पे या फिर कहीं आउटिंग पे, आउटडोर, ठीक है। सो, देख लेते हैं नेक्स्ट क्या आ रहा है। देखिए टू ऑफ सॉर्ड्स आया है, तो टू ऑफ सॉर्ड्स ये बता रहा है मुझे आप दोनों इस टाइम पे एक दूसरे को जानने की कोशिश कर रहे हैं और बेटर अंडरस्टैंडिंग बनाने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी ट्यूनिंग और और स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश कर रहे हैं जो आपका बॉन्ड है, क्योंकि यहाँ पे अभी आप दोनों टाइम ले रहे हैं और आप दोनों अभी एक दूसरे को जानने की कोशिश में लगे हुए हैं। सो थ्री ऑफ कप्स क्या है, देखिए थ्री ऑफ कप मुझे ये बता रहा है आप इस टाइम पे अपने पास्ट से भी थोड़ा सा स्ट्रगल करते हुए मुझे दिख रहे हैं। क्या स्ट्रगल है आपका कि आपके साथ देखिए पास्ट में अच्छा नहीं रहा है, जो आपका पास्ट रिलेशनशिप ख़त्म हुआ है अभी, और ज़्यादा दिन भी नहीं हुए हैं आपके पास्ट रिलेशन को ख़त्म हुए हुए। सो आप अभी उस चीज़ से भी अभी थोड़ा सा जूझते हुए मुझे दिख रहे हैं, क्योंकि आप ना अपने जो पास्ट पर्सन हैं उनकी यादों से भी अटैच्ड मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं, थोड़े अटैच्ड आप हैं, बट आप मूव ऑन करना चाहते हैं, ठीक है। साथ ही साथ आप मूव ऑन भी करना चाहते हैं, बट आप अभी आ, कहते हैं ना, एक पैर आपका अभी अतीत में है और एक पैर आपका भविष्य में है। तो अगर आपको आगे बढ़ना है, मूव ऑन करना है, तो आपको अपना पैर आगे बढ़ाना होगा। अपने पैर को अतीत से निकालिए और भविष्य की ओर बढ़िए, क्योंकि मूव ऑन करना है आपको। और देखिए नेचर का जो रूल है, प्रकृति का जो नियम है, वो है बदलते रहना समय के साथ, ठीक है। सो आपको चेंजेस एक्सेप्ट करने हैं और आपको आगे बढ़ते रहना है। आगे बढ़िए तभी आप और बेटरमेंट की तरफ जाएंगे, ठीक है। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स आया है तो क्वीन ऑफ वॉन्ड ये बता रहा है, देखिए ऑप्शंस, ऑप्शंस तो नहीं कहूँगा मैं, बट आपके लिए ना अपॉर्चुनिटीज़ तो हैं इन फ्यूचर, बट आप लोग ना अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलते हुए मुझे नहीं दिख रहे हैं। सो आपको यहाँ पे अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना है, क्योंकि अपॉर्चुनिटीज़ तो आपके पास हैं। देखिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स भी ये बता रहा है आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना नहीं चाहते हैं। सो आपको ना आगे बढ़ना है। देखिए अपॉर्चुनिटीज़ आपका वेट करती हुई मुझे दिख रही हैं, बट आपको यहाँ पे थोड़ा सा मूव ऑन करना है, थोड़ा अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए, मूव ऑन कीजिए। आपके लिए जो गुड टाइम है, जो बेटरमेंट है, वो आपका वेट कर रहा है। थोड़ा अपने ऊपर काम कीजिए, आगे बढ़िए कंफर्ट जोन से बाहर निकल के, ठीक है। सो नेक्स्ट कार्ड हम देख लेते हैं क्या है आपके लिए। और एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, देखिए इसके लास्ट में, इस रीडिंग के लास्ट में मैं सभी बारह ज़ोडिएक वालों की क्या फीलिंग्स हैं कर्क वालों के लिए, कैंसर वालों के लिए, वो भी मैं बताऊंगा। सो आप लोग ज़रा जुड़े रहिए और वेट कीजिए उस सेक्शन का भी। बॉटम ऑफ द डेक, देखिए क्या मुझे यहाँ पे दिख रहा है, मुझे यहाँ पे आपके देखिए बात कर लेते हैं थोड़े आपके पास्ट पर्सन की। जो आपके पास्ट पर्सन हैं, आपको डिच करने के बाद, आपको धोखा देने के बाद वो खुश नहीं है आपके साथ। उन्होंने ऑल ऑफ अ सडन एकदम से आपसे बातें बंद कर दी हैं और आपको एकदम से धोखा देना शुरू कर दिया और आपको चीट किया है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है। रिलेशनशिप ख़त्म बेशक आपने किया हो, बट जो आपके पास्ट पर्सन थे, चीट उन्होंने आपको किया है। आई होप आप समझ पा रहे होंगे what I am trying to say is.
कि धोखा दिया है उन्होंने, आपके जो एक्स पर्सन थे, और आप यहाँ पे उन्होंने आपने उनको साइड कर दिया है उनकी हरकतें देखते हुए। सो अब क्या है ना कि आपके जो एक्स पर्सन है, पास्ट पर्सन है, वो आपको देख रहे हैं दूर से, मतलब दूर से क्या, आप मतलब आपके ऊपर नज़र बनाए हुए हैं कि आप सेपरेट होने के बाद, सेपरेशन के बाद आपकी लाइफ में क्या चेंजेस आ रहे हैं और वो और आप किस तरह से अलग हैं और क्या चल रहा है आपकी लाइफ में और क्या चल रहा है उनकी लाइफ में। इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ तो कंपैरिजन करने की वो कोशिश कर रहे हैं कि सेपरेशन के बाद कौन ज़्यादा खुश है। सो नेक्स्टली देखिए, आपके जो पर्सन हैं वो आप पे नज़र बनाए हुए हैं, आपको देख रहे हैं, आपकी एक्टिविटीज़, आपकी लाइफ में जो चेंजेस आ रहे हैं उन सभी चेंजेस को वो ऑब्ज़र्व कर रहे हैं। और देखिए वो ना खुश नहीं है क्योंकि उन्हें भी दिख रहा है आप मूव ऑन करने के बाद आप बेटर एक कंडीशन में हो, आप उनसे फार बेटर एक कंडीशन में हो। मूव ऑन करने के बाद आप अच्छी पोजीशन पे जाते हुए मुझे दिख रहे हो। और नेक्स्टली मैं कहूँ तो उन्हें ऐसा लग रहा है कि आपके हाथ में पता नहीं क्या मैजिकल वॉन्ड लग गई है और आप काफ़ी ज़्यादा खुश हो उनसे ब्रेकअप करने के बाद। अपॉर्चुनिटीज़ का भंडार आपको मिल मिल चुका है। सो ये चीज़ आपके जो पर्सन है, पास्ट पर्सन है, उनको हज़म नहीं हो रही है। वो इस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड फील कर रहे हैं कि आप इतने खुश, इतने रिलैक्स्ड क्यों हो उनके साथ ब्रेकअप करने के बाद। ये चीज़ मुझे यहाँ पे फील हो रही है, दिख रही है। सो देख लेते हैं नेक्स्ट कार्ड। और देखिए, हो सकता है सब चीज़ सबके साथ रेजोनेट ना करे, तो आप लोग जो पार्ट आपके साथ रेजोनेट करता है उस पार्ट को रखिए और जो पार्ट रेजोनेट नहीं करता है उसे दूसरों के लिए छोड़ दीजिए। देखिए, आपके जो पर्सन हैं, जो करंट पर्सन हैं आपके, वो इस टाइम पे आपको काफ़ी मिस कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा आपको डीपली मिस कर कर के ओवर थिंकिंग कर रहे हैं आपके बारे में, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि आप दोनों कहीं सेपरेट ना हो जाए, आप दोनों का कहीं सेपरेशन ना हो जाए। इस चीज़ के बारे में वो ओवर थिंकिंग कर रहे हैं और ओवर थिंकिंग कर कर के ना खुद ही परेशान भी हो रहे हैं। वो अपने माइंड को अपने माइंड को काफ़ी ज़्यादा वो डिस्टर्ब कर रहे हैं, ठीक है। इसी वजह से वो हैंग्ड एक सिचुएशन में है। हैंग सिचुएशन में मतलब हैंग सिचुएशन क्या, देखिए वो और किसी चीज़ पे कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं आपकी वजह से, क्योंकि उनका सारा कंसंट्रेशन, सारा फोकस आपके ऊपर है और बहुत ज़्यादा वो ओवर थिंकिंग कर रहे हैं आपको लेके। आपके साथ वो डिटैचमेंट या फिर आपके साथ सेपरेशन नहीं चाहते हैं। सो इस चीज़ को ले लेके वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं और काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं इस बारे में कि कहीं आप लोगों का सेपरेशन ना हो जाए, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे फ़ील हो रही है कि आपके जो पर्सन हैं काफ़ी ज़्यादा ओवर थिंकिंग करते हुए मुझे दिख रहे हैं और इस ओवर थिंकिंग के कारण ही उन्होंने खुद को एक जगह जाम कर लिया है। जाम कैसे कर लिया है, देखिए अब क्योंकि इस टाइम उनका सारा कंसंट्रेशन ये है कि आप के साथ उनका ब्रेकअप या फिर सेपरेशन ना हो जाए, इस वजह से वो और किसी चीज़ में ध्यान नहीं लगा पा रहे हैं। ओवर थिंकिंग आपको लेके वो करते हैं और मिस आपको काफ़ी कर रहे हैं। इस पॉइंट पे आपको काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहे हैं, याद आपको कर रहे हैं, मिलना चाहते हैं आपसे, इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ तो।
Nine of swords. So देखिए यहाँ पे मुझे क्या दिख रहा है, आपके जो पर्सन है ना, आपसे मिलने के बाद डे ड्रीमिंग शुरू कर दिया उन्होंने। डे ड्रीमिंग मतलब वो आपको लेके सपने देखते हुए मुझे दिख रहे हैं। सपने देखते हैं वो आपके साथ अपने फ्यूचर के बारे में। आपको लेके ना एक अपने मन ही मन में, अपने दिमाग में एक सुखी संसार वो बसा लेते हैं और आपके साथ वो आ, मतलब आ, आपके साथ ना टाइम स्पेंड करना उन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद है। जब आप लोग एक साथ होते हो ना, तो आप लोगों को ना एक दूसरे के अलावा और कुछ नहीं दिखता है, कुछ नहीं सूझता है। ये बॉन्ड आप लोगों का है और मतलब जो आपके आसपास भी है ना, आपको उस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है, आपको बस एक दूसरे से लेना देना है और आप लोग एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा प्यार करते हैं, काफ़ी ज़्यादा आपका जो बॉन्ड है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। यही रीज़न है कि आपके पर्सन आपको लेके डे ड्रीमिंग करते हैं, आपके साथ वो टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, पसंद करते हैं और साथ ही साथ वो आपको लेके ये भी सोचते हैं इन फ्यूचर आपके साथ उनका एक सुखी संसार होगा, आपके साथ घर बसाएंगे, एसेट्रा एसेट्रा, ये सब वो सोचते हैं आपको लेके। और नेक्स्ट कार्ड देख लेते हैं क्या निकल के आने वाला है। सो, देखिए यहाँ पे टेन ऑफ वॉन्ड्स आया है। तो यहाँ पे मुझे क्या दिख रहा है कि आपके लाइफ में काफ़ी ज़्यादा हर्डल्स इस टाइम पे चल रही हैं। हर्डल्स आपकी लाइफ में हैं, परेशानियाँ हैं आपकी लाइफ में। लव लाइफ हो सकती है, लव लाइफ में भी प्रॉब्लम का सामना आपको करना पड़ रहा हो, क्योंकि जहाँ तक मुझे दिख रहा है, जहाँ तक चांसेस हैं आपके जो पर्सन हैं वो अदर कास्ट से बिलोंग करते हैं, अदर रिलीजन से बिलोंग करते हैं। सो यही रीज़न है कि आप दोनों के बीच में ना जो आप दोनों के जो रिलेशन है, आप सोच रहे हैं कि आपकी जो फैमिली है उसे एक्सेप्ट करेगी या नहीं, तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है। बट हर्डल्स काफ़ी हैं, हो सकता है आपकी फैमिली ना एक्सेप्ट करे, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको उन्हें मनाने के लिए काफ़ी हार्ड वर्क करना पड़ेगा। ये चीज़ मुझे दिख रही है, आपको काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क करना पड़ रहा है उन्हें मनाने के लिए, उन्हें कन्विंस करने के लिए, आपकी जो फैमिली है, आपके जो पेरेंट्स हैं, क्योंकि टेन ऑफ वॉन्ड्स तो यही बता रहा है कि भाई हर्डल्स काफ़ी हैं आपकी लाइफ में। सो, अब फाइनली देख लेते हैं बाकी बारह ज़ोडिएक वालों की क्या करंट सिचुएशन है, कर्क वालों के लिए, कैंसर वालों के लिए क्या फीलिंग्स हैं उनकी। सो, सभी एक पॉजिटिव वाइब में होके रहेंगे, नेगेटिव अप्रोच नहीं रखनी है आप लोगों को, पॉजिटिव अप्रोच में रहना है।
सो, सबसे पहले बात कर लेते हैं एरीज़ की। देखिए एरीज़ वाले इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा ना आपके बारे में ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, आपको लेके काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं, आपसे काफ़ी ज़्यादा प्यार करते हैं, काफ़ी ज़्यादा आपको देखिए मानते वो हैं और आपके आप ना उनके लिए एक बूस्ट का काम करते हैं। लाइक आप आपके साथ आ जाने से ना उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस आया है और वो इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करते हुए मुझे दिख रहे हैं। यही रीज़न है कि वो आपको काफ़ी ज़्यादा मानते हैं अपनी लाइफ में, काफ़ी ज़्यादा वैल्यू आपकी करते हैं अपनी लाइफ में। और नेक्स्ट देख लेते हैं अब टॉरस वालों की क्या फीलिंग्स हैं cancer वालों के लिए। टॉरस की फीलिंग फॉर cancer. देखिए यहाँ पे मुझे क्या दिख रहा है, आपको आगे बढ़ना है अपने पर्सन की तरफ और आपको ना और क्लोज उनके जाना है। देखिए क्योंकि यहाँ पे आप ना मुझे थोड़ा सा डरे डरे दिख रहे हैं, तो यही रीज़न है आप दोनों पास तो आना चाहते हैं बट एक दूसरे से थोड़ा हेजिटेशन आप लोगों के अंदर है, हेजिटेट आप लोग कर रहे हैं बट हेजिटेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे आपकी फीलिंग्स है सेम वैसे ही उनकी फीलिंग है, जैसे आप क्रेव कर रहे हैं ना क्लोज जाने के, वैसे ही वो भी क्रेव कर रहे हैं बट शो नहीं कर पा रहे हैं आप दोनों एक दूसरे को अपने दिल की फीलिंग्स। तो बट आपको यहाँ पे क्लोज जा सकते हैं आप लोग एक दूसरे के, क्योंकि दोनों ही तरफ सेम फीलिंग्स हैं एक दूसरे के लिए, जैसा आप सोचते हैं सेम वैसा ही आपके पर्सन भी सोच रहे हैं। सो, अब नेक्स्टली बात कर लेते हैं जेमिनाई वालों की फीलिंग्स क्या हैं कर्क वालों के लिए। जेमिनाइज फीलिंग फॉर cancer. देखिए आपके जो पर्सन हैं अगर उनका उनका सनशाइन जेमिनाई है तो आपके पर्सन इस टाइम पे मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं एक दूसरे आपके आपको लेके मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं, मदर यूनिवर्स से मांग रहे हैं, आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं आप। और मदर यूनिवर्स देखिए सुन भी रही है उनकी, और आप दोनों को ना मदर यूनिवर्स और क्लोज मुझे लाती हुई दिख रही है इन फ्यूचर। जो उनकी मैनिफेस्टेशन है वो एक्सेप्ट होती हुई मुझे दिख रही है मदर यूनिवर्स की तरफ से। सो यहाँ पे देखिए आपके जो पर्सन है अगर जेमिनाई वाले हैं तो मैनिफेस्टेशन वो आपको लेके कर रहे हैं। और नेक्स्टली देख लेते हैं cancer वालों की क्या फीलिंग है for Cancer, Cancer's feeling for Cancer.
देखिए, अगर आपके पर्सन cancer वाले हैं तो cancer वाले ओवर थिंकिंग कर रहे हैं अपने पर्सन को लेके। आपकी जो पर्सन है उनका भी ज़ोडिएक साइन cancer है, तो काफ़ी ज़्यादा वो ओवर थिंकिंग आपको लेके कर रहे हैं। ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है क्योंकि वो आपके साथ अपना घर बसाना चाहते हैं, आपके साथ अपना फ्यूचर देख रहे हैं, तो वो यही रीज़न है आपको लेके बहुत ज़्यादा सोचते हैं, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग आपको लेके वो करते हैं। अब देख लेते हैं लियोज़ की क्या फीलिंग है फॉर cancer. सो देखिए यहाँ पे लियो, लियो आपके साथ देखिए एंजॉय करना चाहते हैं, आपके साथ एक आउटिंग पे जाना चाहते हैं, आपके साथ टाइम स्पेंड वो करना चाहते हैं। अपने जो हेक्टिक शेड्यूल है लियो वाले उससे काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, अपनी ऑफिस लाइफ से वो परेशान हैं और आपके साथ अब वो एक टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, पर्सनल मी टाइम वो आपके साथ स्पेंड करना चाहते हैं क्योंकि वो इस टाइम अपनी लाइफ से काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड फील कर रहे हैं। सो यही रीज़न है वो आपके साथ तो थोड़ा टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। और अब देख लेते हैं वर्गोज़ की क्या फीलिंग है फॉर cancer. अगर आपके पर्सन का साइन, साइन वर्गो है तो देख लेते हैं आपके पर्सन की क्या फीलिंग है आपको लेकर के। ठीक है, वन टू थ्री। सो देखिए आपके जो पर्सन हैं वो इस टाइम पे आपके बारे में तो सोच रहे हैं, बट आपकी आपसे ज़्यादा आपके जो पर्सन है अपने कैरियर को लेके सोच रहे हैं, वो पैसा बनाने की सोच रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा मनी माइंडेड है वही आपके पर्सन जो हैं। इस टाइम ना उनका सारा फोकस अपने कैरियर के ऊपर है। सो अपने कैरियर को वो यहाँ पे प्रायोरिटी देते हुए दिख रहे हैं। वो इस टाइम पे ना पैसे बनाना चाहते हैं, पैसे कमाना चाहते हैं और उनके जो ऑप्शंस हैं और ज़्यादा अर्निंग के, उनको एक्सप्लोर करने की वो कोशिश यहाँ पे करते हुए मुझे दिख रहे हैं। और देख लेते हैं लिब्रास की क्या फीलिंग है फॉर cancer, कर्क वालों के लिए तुला वालों की फीलिंग। देखिए तुला वाले काफ़ी ज़्यादा ना इस टाइम पे फ्रस्ट्रेटेड फील कर रहे हैं। फ्रस्ट्रेट क्यों फील कर रहे हैं? उनके ऊपर उनकी फैमिली की तरफ से काफ़ी ज़्यादा प्रेशर बनाया जा रहा है शादी करने के लिए और उनको ना और भी ज़्यादा ऑप्शंस दिखाए जा रहे हैं। तो यही रीज़न है तुला वाले जो हैं वो फ्रस्ट्रेट फील कर रहे हैं क्योंकि वो आपके साथ फ्यूचर सोचते हैं और उनकी फैमिली उनके ऊपर प्रेशर बना रही है शादी के लिए, कहीं और शादी करने के लिए। यही रीज़न है कि तुला वाले जो हैं फ्रस्ट्रेट फील कर रहे हैं और थका हुआ काफ़ी मेंटली फील कर रहे हैं क्योंकि उनकी फैमिली ने उन्हें काफ़ी ज़्यादा मेंटली थका दिया है। अब बात कर लेते हैं स्कॉर्पियो वालों की फीलिंग्स फॉर cancer. वृश्चिक वालों की क्या फीलिंग है कर्क वालों के लिए।
देखिए बहुत ही अच्छी एनर्जीज निकल के आई हैं आपकी, आपके लिए उनकी फीलिंग काफ़ी ज़्यादा इंटीमेट होने की है। आपके क्लोज आना चाहते हैं वो, सब कुछ छोड़ छाड़ के आपके पास आना चाहते हैं और इंटीमेट आपके साथ होना चाहते हैं, क्लोज आपके साथ होना चाहते हैं। वो इंटीमेसी मुझे दिख रही है और रोमांटिक मूड में इस टाइम पे दिख रहे हैं। अगर आपके पर्सन स्कॉर्पियो वाले हैं तो वो आपके साथ देखिए इंटीमेट होना चाहते हैं, रोमांटिक मूड है उनका इस टाइम पे। सो इंटीमेसी दिख रही है मुझे। सो बात कर लेते हैं नेक्स्टली सेज वालों की, सेजिटेरियस की क्या फीलिंग है फॉर cancer. सेजिटेरियस वाले इस टाइम पे अपनी लाइफ में हर्डल्स का सामना कर रहे हैं, हार्डवर्क कर रहे हैं वो इस टाइम पे। जो उनकी जिम्मेदारियां हैं, उनकी फैमिली प्रेशर जो है, उनकी फैमिली में जो उनकी जिम्मेदारियां हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, उन पे ध्यान है उनका, उन पे फोकस कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए क्या है, आपके जो अगर पर्सन सेज वाले हैं तो वो इस टाइम पे अपने कैरियर को लेकर तो हर्डल, हर्डल का सामना कर ही रहे हैं, हार्ड वर्क कर रहे हैं, साथ ही साथ उनकी फैमिली में भी इस टाइम पे प्रॉब्लम्स मुझे दिख रही हैं, सो उससे भी वो जूझते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे ना वो अपने कैरियर और अपनी फैमिली को संभालने की कोशिश करते हुए मुझे दिख रहे हैं। और अब बात कर लेते हैं कैप्रिकॉर्न वालों की कि क्या फीलिंग है कैप्रिकॉर्न वालों की फॉर कैंसर्स, ठीक है। देखिए आप लोग मुझे कहीं जाते हुए मुझे दिख रहे हैं, सेलिब्रेट मुझे करते हुए दिख रहे हैं और बहुत जल्दी आपके जो पर्सन हैं ये कुछ सरप्राइज़ आपको देने वाले हैं। अगर आपके पर्सन की फीलिंग, अ, अगर आपके पर्सन का ज़ोडिएक साइन कैप्रिकॉर्न है तो बहुत जल्दी आपको कुछ, अ, गुड न्यूज़ या फिर कुछ सरप्राइज़ आपको देते हुए दिख रहे हैं। बहुत जल्दी कुछ है उनके मन में जो चल रहा है और वो आपसे शेयर करना चाहते हैं। सो आप रेडी रहिए क्योंकि उनकी तरफ से कुछ सरप्राइज़ मुझे आपके लिए आता हुआ दिख रहा है। और अब बात कर लेते हैं एक्वास की, क्या फीलिंग, क्या, अ, मैसेज है एक्वा वालों की तरफ से आपके लिए। Aquas feeling for cancer. देखिए एक्वा वाले ना एक डेट पे आपको लेके जाना चाहते हैं, डिनर या लंच डेट पे आपके साथ जाना चाहते हैं। और इस टाइम पे आपके जो एक्वा वाले हैं, देखिए आपके जो पर्सन हैं अगर उनका साइन ज़ोडिएक साइन एक्वाज है तो वो काफ़ी ज़्यादा मनी माइंडेड है, मैं आपको बता दूँ। और वो, अ, मतलब अपने पैसे खर्च नहीं करना चाहते, आपका खर्चा करवाते हैं, इस टाइप की उनकी अप्रोच है। बट वो देखिए आपसे इमोशनली तो कनेक्टेड हैं, इमोशनली काफ़ी ज़्यादा आपको प्यार करते हैं, कनेक्टेड हैं आपसे, बट मनी माइंडेड भी हैं, वो आपके साथ, अ, खर्चा नहीं करना चाहते, ठीक है। अपना पैसा बचा के तो रखना चाहते हैं, बट फीलिंग्स आपके लिए हैं, बट मनी माइंडेड हैं। और अब देख लेते हैं लास्टली पाइसेस वालों की क्या फीलिंग है फॉर cancer. पाइसेस की फीलिंग cancer के लिए।
देखिए पाइसेस वाले काफ़ी ज़्यादा अलोन फील कर रहे हैं, लोनली फील कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा अकेला फील कर रहे हैं और इस टाइम पे आपकी नीड है उनको। वो अपना ध्यान बटाने की कोशिश काफ़ी कर रहे हैं, बट इस टाइम पे ना वो किसी चीज़ को लेके ज़्यादा परेशान हैं, सैड फील कर रहे हैं और अपना देखिए माइंड डाइवर्ट करने की तो काफ़ी कोशिश कर रहे हैं, बट परेशान वो इस टाइम पे मुझे दिख रहे हैं। आपकी ज़रूरत है उनको, सो आपको उनकी हेल्प करनी है। उनको देखिए अकेलापन फील हो रहा है और काफ़ी ज़्यादा ना वो किसी चीज़ को लेके परेशान हैं, वो किसी से ना शेयर नहीं कर पा रहे हैं, बस ना उस सिचुएशन पे वो कुछ कर पा रहे हैं। सो आपके, आपको ना उनसे पूछना है, उनका जो माइंड है उसको रिलैक्स करना है, उनको बूस्ट करना है, मोटिवेट करना है, क्योंकि आपके जो पर्सन है अगर उनका साइन पाइसेस है तो वो काफ़ी ज़्यादा इस टाइम पे लोनली फील कर रहे हैं। आप उनकी हेल्प कीजिए, आप उनकी हेल्प कर सकते हैं। सो गाइज़ ये थी आज आप लोगों के लिए रीड। आई होप आपके साथ रीडिंग रेजोनेट करेगी। रीडिंग रेजोनेट ना करे तो बिल्कुल दिल छोटा मत कीजिएगा, मैं बहुत जल्दी दूसरी रीडिंग के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा, वो आपके साथ ज़रूर रेजोनेट करेगी। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। Bye bye, take care.